करेर काफे में आज शेयर करेंगे कुछ खास टिप्स to prepare for campus placement बहुत ही सरल शब्दों में तो देखें पूरा वीडियो क्योंकि मैं शेयर करूँगे आपसे important links, websites और app के नाम बताऊंगी जो काफी help करेंगे आपको campus placement के लिए यदि आप college time में ही placement चाहते हैं और आप final year के students हैं तो मेरे सुझा विया है कि आप pre final year में ही campus placements के लिए preparation यानि की तैयारियां शुरू कर दें सबसे पहले आपको उन company के बारे में जानकारी होना चाहिए उन company के नाम पता होना चाहिए जिन में आप अपना career बनाना चाहते हैं campus selection के लिए आपके college में अगर कोई company आ रही है तो उसमें क्या job profile है company profile क्या है उसका selection criteria क्या है उस company के किस पत पर नियुक्तियां हो रही है company की chain प्रक्रिया क्या है या process क्या है इस प्रकार की जानकारी इखटी करने के बाद ही आप उसके हिसाब से अपनी preparation को शुरू करें interview भले ही अलग अलग फील अलग बद और subject का हो सकता है लेकिन इसके कुछ बाते हर जगा एक जैसी होती है ऐसे में जरूरी है कि online interview की कुछ basic बातों को अच्छी तरह से समझ लिया जाए यहाँ पर हम online और offline दोनों ही interview process के बारे में बात करेंगे और उसकी तियारी कैसे करें ये बताए सबसे पहले बात करते हैं preparation की परिक्षा से लेकर interview तक हर काम की तियारी अच्छी होना बहुत जरूरी है आपको इस पर पूरा समय देना चाहिए interview से पहले आप संबंदित company के बारे में जरूर जान लें जिसकी position के लिए आपने apply किया है उसके बारे में आप knowledge ले ले उसका subject के बारे में भी आपको तियारी करना important है preparation ही एक वो step है जो कि किसी भी interview में सफल होने के लिए बहुत important है interview से पहले company profile, job description, job roles and responsibilities, eligibility criteria ये सब आपको पहले ही पता कर लेना चाहिए मेरी tip ये होगी कि आपको खुद का एक presentation prepare करना चाहिए और बार-बार practice करना चाहिए उसके लिए आप इन websites पर जाकर company reviews, interview process, types of questions asked ये सब पता कर सकते हैं इसे काफी help मिलेगी आपको job interview के preparation में दूसरा topic है connect करें जी हाँ, interview के पहले LinkedIn जैसी professional sites पे जादा से जादा लोगों से जुड़े और professional से जो आपको इस job के लिए guide कर पाएंगे या फिर कहें तो help कर पाएंगे professional networking हमेशा help करता है आपको आपके career की journey में लोगों से connect होने के साथ साथ ये भी दान रखें कि आपको interviewer के सवालों के जवाब देते हुए भी अपने answers को connect करना है यानि कि जैसा सवाल उससे connected आपका जवाब होना चाहिए practice practice आपको बहतर तरीके से किसी काम के लिए तयार कहती है आपका आत्म विश्वास बढ़ाने में मदद करती है इसलिए real interview से पहले आप mock practice ज़रूर करें हो सके तो किसी दोस्त, teacher, faculty, अन्य शक्स की मदद लें और online या फिर offline interview देने की practice करें आप जिस भी software के ज़रिये अगर online interview देने जा रहे हैं तो उसके ठीक पहले चेक कर लें उसे ठीक से operate करना आपको आता है कि नहीं आता है लक्ष पर एक आगरता यानि focus या concentrate on your goals जीवन की बड़ी से बड़ी मुश्किले या कहें problems भी आसान हो जाती है यदि आपने अपना लक्ष यानि की goals पर focus कर लिया है अगर आप focus रहेंगे तो मुश्किले आपको बहुत बड़ी नहीं लगेंगी और आप असानी से अपने लक्ष को प्राप्त कर लेंगे यदि आप केवल मुश्किलों को ही देखेंगे तो आप कभी भी लक्ष को नहीं प्राप्त कर पाएंगे हमारी योग्यता ही हमें उस पद तक ले जाती है यदि आप लक्ष को ध्यान में रखकर अपनी योग्यता का पूरा प्रेयोग करेंगे तो आप सफलता को जरूर पापाएंगे पासपोर्ट साइज रीसेंट फोटोस हमेशा रेडी रखें अगर रेजूमे में किसी का रेफरेंस मेंशन किया है तो उन लोगों को आप पहले से ही बता कर रखें कि अगर आपका सेलेक्शन हुआ तो हो सकता है कि रेफ चेक के लिए उन्हें कॉल किया जाए इंटर्व्यू के लिए जितनी जल्दी आप त्यारी शुरू कर देंगे उतना ही बहतर होगा अच्छा करने के लिए आप मौक इंटर्व्यू का कभी भी सहारा ले सकते है मौक इंटर्व्यू के बाद अपनी शमता का आकलन करें और लोगों से मिलने वाली प्रतिक्रियाओं पर काम शुरू कर दें ध्यान रहे कि ग्रूप डिसकाशन और इंटर्व्यू में अच्छा करना प्रतिस्ठेट संस्थानों में दाखले की भी पहली अनिवारता है और किसी भी कंपनी में सेलेक्शन की भी इंटर्व्यू में कई सवाल आपके इंटरेस्ट और ग्राजुएशन में पढ़े गए सब्चेट के इर्ध गिर्ध होते हैं ऐसे में उन्हें जरू त्यार कर लें अपनी वीक्नेस को और अपनी स्ट्रिंथ को पहचाने और उन पर काम करना शुरू कर दें अगर आप फ्रेशर हैं तो हो सकता है कि आपको प्लेस्मेंट प्रॉसेस में फेस करना पड़े ग्रूप डिसकाशन यानि की जीडी जीडी ज्यादा दर परिक्षाओं की चैन पद्दती में ग्रूप डिसकाशन एक एहम भूमिका निभाता है नाम से या इतना कठे नहीं लगता लेकिन चैन के लिए इसमें बेहतरीन प्रदर्शन करना बहुत जरूरी है जाने इस पड़ा को पार करने के कुछ एहम और उप्योगी टिप्स के बारे में आज करियर काई ग्रूप डिसकाशन के दौरान कभी भी आकरमक वहवार और व्यक्तित नहीं दिखना चाहिए इससे निगेटिव इंप्रेशन पड़ सकता है प्रेशन के दौरान आप में अपनी राय और मूल तरक को प्रभावी तरीके से प्रस्तुत करने की काबिलियत होना बहुत जरूरी है इसके अलावा आप अपना तत्थी किसी फैक्ट के आधार पर प्रस्तुत करें या डिसकाशन में जिस भी पॉइंट पर आप चर्चा कर रहे हैं उस पॉइंट को स्टाटिस्टेक्स और डेटा के साथ पेश करें इसे तरक ज्यादा विश्वस निया होगा वेहवार जितना हो सके सामाने रखें ओवर्याक्ट ना करें अकसर कांडिडेट जीडे में इंटराक्शन के तुरंत बाद ही आपस में लड़ाई जगड़ा करने लगते हैं ये कम्प्लीटली नो नो है आप सबसे पहले सामने वाले की बात को सुने और उसके बाद अपने विचारों को प्रस्तुत करें ग्रूप डिसकार्शन में क्या करें और क्या नहीं बोलते समय आई कॉंटाक्ट बना के रखें बोलते वक्त सिर्फ मौडरेटर से आई कॉंटाक्ट बनाने के अलावा डिसकार्शन में मौजूद सारे लोगों से आई कॉंटाक्ट बनाए रखें GD की शुरुआत करें ऐसा अक्सर देखा गया है कि ग्रुप discussion में शुरुआत करने में जो initiate करता है GD को उसको काफी फाइदा मिलता है क्योंकि ऐसा करने पर वो moderator की नजरों में आ जाता है कोशिश करें कि आप साफ साफ बोले clarity होनी चाहिए आपकी voice में डिसकर्शन को ट्रैक पर लाने की कोशिश करें, डिसकर्शन में ऐसा कई बार होता है कि सारी बहस विशय से विश्यांतर हो जाती है, ऐसे में आप अपनी ओर से पहल करें, और यह बात आपको स्वता ही मॉडरेटर की नजरों में ले आएगी, इससे आपको ही हेल्प मिलेगा Positive Attitude यानि सकरात्मक Attitude बनाए रखें, आपने विश्वास बनाए रखें, किसी भी जगह बिना बात के ना बोलें, Body Language का खास ध्यान रखें समझदारी पूरवक बोलें, ऐसा ना हो कि आपके बोलने के दोरान ऐसा लगे, जैसे कि सिर्फ आप ही आप उस जीडी में मौजूद हैं, बलकि दूसरों को भी Carefully सुने दूसरों की Respect करना बहुत ज़रूरी है, Group Discussion में लोगों को सुनने से भी कई बार कई Link मिल जाते हैं, जो आपको आगे और बहतर तरीके से बोलने के लिए Points दे देते हैं ऐसे में आप जितना Special Attention देकर सुनेंगे, उतना जादा आपको Benefit मिलेगा, बहुत जादा डीटेल में ना जाएं, ऐसा कई बार हो जाता है कि हम कई विश्यों पर काफी कुछ जान रहे होते हैं और उस Topic पर बहस शुरू होते ही हम पीले पड़ जाते हैं, ना तो हम दूसर Formal कपड़े पहने, Interview और Group Discussion कोई Fancy Dress Competition नहीं है, इसलिए इस बात का विशेश ध्यान रखें Current Affairs और General Awareness से जुड़े विभिन विश्यों के संबंध में बोलने की अच्छी खासी प्राक्टिस कर लें, इसके लिए आपको अपनी Speech के Content की काफी प्राक्टिस कर लें कोशिश करें कि किसी भी टॉपिक पर कम से कम एक मिनट तक के बोलने के लिए आपके पास अच्छा खासा कंटेंट हो इसे आतनविश्वास तो बढ़ेगा ही, साथ ही रोजाना प्राक्टिस से आपको प्रभावी तरीके से अपने विचारों को प्रकट करने में help मिलेगी कुछ best websites जो आपको group discussion के preparation के लिए मदद करेंगी वो कुछ websites हैं जिनके नाम मैं आपको comment box में भी दूँगी और अभी भी share कर रही हूँ वो है injabix.com, careerright.com, time for cat ये one of the most popular app है आप career launcher पर भी जाकर group discussion के तियारी कर सकते हैं group discussion topics and tips ये भी एक app है hit, bull, eye एक बहुत अच्छा app है जो मैं अपने students को select करने को कहती हूँ आम तोर पर interview के दरान आपके भविश के योजनाव से संबंदित प्रशन पूछे जाते हैं जैसे कि आपने MBA या management का course क्यों किया इसका ठोस जवाब आपको पहले ही तयार करके रख लेना चाहिए आपकी future planning क्या है, आपके short term, long term goals क्या है इसके बारे में भी आपको पहले से अपने answers को लिख कर अपने mentors को चेक करवा लेना चाहिए नहीं तो आप interview में फस सकते हैं ऐसे सवालों का जवाब देते समय आपको बहुत इमानदार रहना है आपके क्या strength है, weaknesses है, ये सारी बाते आपको बहुत ही clearly बाते हैं उमीद है आपको इस वीडियो से काफी मदद मिलेगी websites और app के link आप description box में जाकर चेक कर सकते हैं आप इस वीडियो को अपने friends, juniors उन सब के साथ share करें जो या तो campus preparation कर रहे हैं या फिर campus placement की तैयारी अगर आप सफलता पाना चाहते हैं और ऐसे ही और videos देखना चाहते हैं तो subscribe करना ना भूलें, देखते रहें Career Cafe